नमस्कार। 29 JUNE 2019 के मध्य रात्रि काल से दैत्य गुरु शुक्र अपनी स्थितियों को परिवर्तित करके वृषभ राशि से मिथुन राशि के भीतर प्रवेश कर जाएंगे। तो जब स्वराशि स्थान से बुध के राशि स्थान के भीतर आएंगे, जहां सूर्य और राहु ग्रहण दोष की स्थितियों के भीतर पहले से ही विराजित है, 16 जुलाई तक जहां सूर्य मिथुन राशि के भीतर ही रहेंगे, तो 16 से 23 जुलाई के मध्य का अंतराल ऐसा रहेगा जहां पे शुक्र और राहु दोनों ही साथ में विराजित रहेंगे। तो प्रत्येक राशि के अनुसार कुछ व्यवस्थाएं परिवर्तित होने जाएंगी। फल सूचनाओं के भीतर एक अलग लेवल का आपके लिए चेंज देखा जाएगा। ये चेंज, ये परिवर्तन क्या है और कौन से क्षेत्र सबसे ज्यादा इफेक्ट के अंदर आते हैं। आप अगर कोई क्रिएटिव एकेडमी चला रहे हैं, अगर आप कोई डांस क्लासेस चला रहे हैं, अगर आप संगीत से संबंधित क्षेत्र के भीतर लगातार चलायमान हैं, इसके साथ ही मटीरियलिस्टिक लाइफ के अंदर जो फैसिनेशंस रहती है वो किस और ड्राइव कर रही है, लव एंड अफेयर्स की पोजीशन किस और इशारा कर रही है, जो भोग सुख की स्थितियां होती है, भौतिकता के साथ में जो चमक और दमक जुड़ी रहती है, जो एक तरह से सिनेमेटोग्राफी का फील्ड हो गया या फिर अभिनय का क्षेत्र हो गया, ये सारे ही क्षेत्र नवीन संभावनाओं के साथ किस तरह चलेंगे। आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। आपके लिए यहां पर जो भी लोग संगीत के साथ में, कंठ की विद्या के साथ में जुड़े हुए हैं, यानी कि वोकल के साथ में जुड़े हुए हैं, उन सब के लिए पराक्रम बढ़ता हुआ इस समय अंतराल के भीतर देखा जा सकता है। अगर आप कहीं भी किसी भी कंपटीशन के लिए जा रहे हैं और वो भी संगीत से, विशेषकर वोकल से संबंधित है, तो सफलता सुनिश्चित तौर के ऊपर आपके लिए देखी जा सकती है। वहीं पे जो भी लोग लव एंड अफेयर्स के साथ में लगातार चल रहे हैं, उनके लिए डिमांडिंग पोजीशन रह सकती है। ये तय करने का वक्त है कि ये रिलेशन मटेरियलिस्टिक लाइफ की और डिमांडिंग पोजीशंस की तरफ जा रहा है या फिर हमारे स्नेह की एक तरह से जो तारतम्य वाली स्थितियां हैं, सामंजस्य वाली स्थितियां हैं, वो पूर्ण रूप से स्थापित है। अगर ये सेग्रीगेशन आप करते हैं तो रिश्तों के भीतर की प्रगाढ़ता को पहचान पाएंगे। सिर्फ फैसिनेशन के साथ में रिलेशन नहीं चलता, सिर्फ डिमांडिंग पोजीशन के साथ में रिलेशन नहीं चलता। तो ये एक तरह से आपके लिए ये डिसीजन लेने का वक्त है कि इस रिश्ते को लॉन्गर टर्म के साथ में कैरी करना चाहिए या जो एहसास आज की तारीख में बना हुआ है ये जाकर कहीं ना कहीं पूर्ण विराम की ओर जाता हुआ दिखाई देता है। जो जेब के ऊपर वर्णन कई बार ऐसे रिलेशंस बनाते हैं वो किस ओर जा रहे हैं, ये सोचना अत्यधिक आवश्यक रहेगा। भाग्य का इतना सपोर्ट मिलता हुआ नहीं देखा जा सकता। कोई डांस एकेडमी अगर आप रन कर रहे हैं तो वहां पर कुछ एड ऑन करना चाहते हैं, ऐसे ही किसी और कार्य क्षेत्र के भीतर आप बढ़ रहे हैं, कोई आप देखिए कि एड फिल्म्स आदि का आपका कामकाज है, ऐसे ही किसी और क्षेत्र के भीतर आप किसी भी व्यक्ति को साथ में जोड़ना चाहते हैं, ये समय आपके लिए महत्वपूर्ण कहा जा सकता है। कोई भी एक्टर एक्ट्रेस नवीन लेवल के ऊपर कोई डिसीजन लेना चाहता है, कोई बिल्कुल अनऑर्थोडॉक्स पोजीशन के अंदर स्क्रिप्ट को लेकर बढ़ना चाहता है जिससे कि तारीफ मिले, हमारा हुनर पूर्ण रूप से एक्सप्लोर हो, ऐसे सारे ही क्षेत्रों के अंदर आपको रिस्क लेने के लिए जाना चाहिए। जो कॉर्पोरेट कल्चर के अंदर एचआर टीम काम करती है, जो एक तरह से रीढ़ की हड्डी बनी रहती है पूरी की पूरी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, जो लोग चेहरे के रूप में काम करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं पोजीशंस को ओवरऑल कंपनी के साथ में, उनके लिए भी ये टाइम डिसिसिव रहेगा और पॉजिटिव पॉइंट के ऊपर डिसिसिव रह सकता है। उसी और बढ़ते चले जाना चाहिए आपको। वृषभ राशि के लिए शुक्र लक्षाधिपति योग का निर्माण करते हुए यहां पर विराजित हैं, किंतु सूर्य और राहु जब साथ में विराजित हों तो देखिए धन लाभ जो शुक्र के द्वारा लक्षाधिपति के द्वारा होगा वो तो पूर्ण रूप से आपको मिलता चला जाएगा, किंतु सूर्य और राहु के साथ में जब शुक्र यहां विराजित हो जाते हैं तो व्यंग्यात्मक शैली लगातार डेवलप होती चली जाती है। कुटुंबी जनों के साथ में ऐसी व्यंग्यात्मक शैली की कतई आवश्यकता नहीं है। मित्र रिश्तेदारों के साथ में भी ऐसी जो एक तरह से नेगेटिविटी के साथ में जो व्यंग्य जुड़ा रहता है, जिसे हम कटाक्ष की भाषा भी कहते हैं, उस और बिल्कुल भी आपको नहीं जाना चाहिए। सूर्य बार बार वाणी में प्रखरता देने का काम करते हैं। राहु दिग्भ्रमित करके व्यक्ति को फ्रस्ट्रेट करने की ओर भी लेकर जाते हैं। जब वाणी स्थान के भीतर ये स्थितियां बैठती हो तो बहुत ज्यादा हद के ऊपर अपने जुबान के साथ नियंत्रण करके चलने की आवश्यकताएं रहती है। पुराने रिलेशन एक्सपोज होके कई बार परेशान होने का कार्य भी इस टाइम फ्रेम के अंदर कर सकते हैं। बचाव के साथ में चलने की कोशिश करिएगा, किंतु फैशन टेक्नोलॉजी की किसी भी स्टडीज के साथ में आप जुड़े हुए हैं, कुछ नया एक्सप्लोर करके आप इस दुनिया को दे सकते हैं। संपूर्ण रूप से इसकी संभावनाएं आपके लिए बनी हुई है। मिथुन राशि, यहां पर शुक्र की स्थितियां आपके लिए जो क्रिएटिव फील्ड होता है वहां एक विश्वास को जगाने वाली होगी पूर्ण रूपेण। जो भी रचनात्मकता का कार्य है वहां प्रखरता के साथ में आपका नाम सामने आता हुआ देखा जा सकता है। किंतु गृहस्थ के अंदर जो सिरे हैं, क्योंकि शनि और केतु सप्तम के भीतर विराजित रहेंगे, जब शुक्र राहु और सूर्य के साथ में विराजित रहेंगे, ऐसी स्थिति में गृहस्थ में तलखियां निकल सकती है। जो एक बनावटी अप्रोच है उससे बचने की आवश्यकताएं आपको पूर्ण रूपेण रहेंगी। संदेह और विवाद दोनों ही स्थितियां इस समय नियंत्रण के साथ में लेकर चलें। संदेह की गुंजाइश बिल्कुल परे हटा दीजिए और साथ में ही जो रिश्ते में प्रगाढ़ता स्थापित होनी चाहिए उसके साथ में चलने का काम आपको करना चाहिए। बाहर जाकर किसी भी अभिनय की स्थिति को आप तलाशना चाहते हैं तब भी यह समय आपके लिए बेहतरीन बना हुआ है पूर्ण रूपेण। और साथ में ही आप एक और स्थिति देखें कि जो भी लोग फैशन इंडस्ट्री के किसी भी व्यापार के साथ में जुड़े हुए हैं, सौंदर्य प्रसाधन के किसी भी कामकाज के साथ में आपका जुड़ाव है, ये समय स्पेसिफिक अप्रोच के अंदर आपके लिए बढ़िया रिजल्ट लेके आने वाला होगा। ये जो 28 जून 29 जून के बाद का जो समय है 23 जुलाई तक आपके लिए अच्छे फायदे के सौदे सामने लेकर आ सकता है।
कर्क राशि, जो लोग भी विदेश जाकर किसी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के काम को एक्सप्लोर करना चाहते हैं, विशेष तौर पे जो भी फैशन इक्विपमेंट्स और फैशन इंडस्ट्री से जुड़े हुए आइटम्स रहते हैं, उन सभी जगह आप अपने भावी भविष्य की तलाश करने के लिए बाहर जाना चाहते हैं। कोई भी ऐसा आइटम जो एक तरह से रौनक को बढ़ाता हो, चमक दमक को बढ़ाता हो, जो बाहर के इंटीरियर्स के साथ में बहुत ज़्यादा व्यक्ति के व्यक्तित्व के साथ में और स्थितियों के साथ में जुड़ा हुआ हो, उन सारे ही क्षेत्रों के भीतर आप बाहर जाकर अपनी संभावनाओं को तलाशना चाहते हैं, जरूर जाएं, कहीं भी पीछे मुड़कर देखने की आवश्यकताएं आपको नहीं है। साथ में ही यहां पर जो भोग सुख के प्रति लालसा रहती है वो चरम के ऊपर रहेगी, किंतु यूरिन इन्फेक्शन की पोजीशंस, मधुमेह टाइप टू डायबिटीज की पोजीशंस अगर बनी हुई है, खान पान के ऊपर नियंत्रण करके पूर्ण रूप से चलिएगा। डिहाइड्रेशन जैसी शिकायतें आपके सामने नहीं आए, ये भी ख्याल रखना अत्यधिक तौर के ऊपर आपके लिए आवश्यक है। यहाँ पर साथ में ही आप देखिए कि जो कई बार दांतों संबंधी तकलीफ, जो जॉस के अंदर दिक्कत आती है, वो भी परेशान कर सकती है आपको, वहां पर भी ख्याल रखने की आवश्यकताएं रहेंगी आपके लिए। सिंह राशि, यहां पर जो आपके लिए लाभ की स्थितियां हैं वो इतने बेहतरीन तरीके से और चमत्कृत करने वाली स्थितियों के साथ में सामने आती हुई नहीं दिखाई देती है। एकादश स्थान के अंदर शुक्र के रिजल्ट्स को एक तरह से बिल्कुल समतल वाली स्थितियों के अंदर, मध्यम स्थितियों के अंदर माना जा सकता है। बहुत ज़्यादा डेवलप करने वाली पोजीशंस नहीं है। किंतु अगर कोई आप इंटीरियर डिजाइनिंग का कोर्स करने के लिए जा, जाते हैं या फिर कोई भी आर्किटेक्चर की तरफ की पोजीशंस के साथ में जाते हैं, तो ये दोनों ही क्षेत्र विशेष तौर पे स्टडीज के साथ में आपके लिए शानदार कहे जा सकते हैं और यहाँ पर पूर्ण रूप से आप खुद को निखरा हुआ भी पाएंगे और बढ़ा हुआ भी पाएंगे। मैनेजमेंट स्टडीज के साथ में कोई क्रिएटिव फील्ड को आप ज्वाइन करना चाहते हैं, अपनी क्रिएटिविटी को और ज़्यादा शार्पन अप्रोच के भीतर लेकर आना चाहते हैं, इंटेलेक्ट को और ज़्यादा शार्प करना चाहते हैं, ये समय अंतराल सिंह राशि वालों के लिए बेहतरीन बना हुआ है। आप अपनी संभावनाओं को खोजें और लगातार बढ़ते चले जाएं। किंतु जो लाभ की स्थितियां आपके लिए क्रिएटिव फील्ड के साथ जुड़ी रहती है, ऐसे ही जुड़े हुए क्षेत्र जिसकी हम चर्चा करते हैं, वहां एक लेवल का लाभ नहीं देखा जाएगा, मध्यम दर्जे की स्थितियां बनी रहेंगी आपके लिए। कन्या राशि, यहां पर आप देखें कि कर्म के भीतर जो प्रधानताएं आपके लिए निकल कर आनी चाहिए वो लगातार बढ़ती चली जाएगी आपके लिए। उसके भीतर जो स्थितियां पनप के चलनी चाहिए वो एक क्षेत्र विशेष के साथ में बढ़ती हुई देखी जा सकती है। भौतिक सुख और साथ में ही मानसिक सुख के लिए जो लालसा बनी रहनी चाहिए वो तीव्रगामी स्थितियों के साथ में बनी रहेगी और यही लालसा आपके लिए ड्राइविंग फोर्स भी रह सकती है। माता के घर से जो एक तरह से व्यक्ति का जुड़ाव रहता है, वहां से बहुत ज्यादा फैसिनेशंस आपके लिए देखी जा सकती है, वहां से बहुत ज्यादा हृदय को उद्वेलित करने वाली पोजीशंस देखी जा सकती है। प्रबंधन के अंदर इतनी श्रेष्ठताएं हम नहीं देखते, किंतु स्मार्ट वर्किंग अप्रोच आपके लिए एक स्तर के ऊपर बढ़ती चली जाएगी। तो ये तो थी कन्या राशि के लिए बात। वहीं पे अगर आपका कामकाज एक तरह से लाइमलाइट के फील्ड के साथ जुड़ा हुआ है, वहां पे आप जॉब चेंजेस की तरफ जाना चाहते हैं, ये टाइम आपके लिए स्पेसिफिक अप्रोच के अंदर बहुत ही शानदार है, बढ़ते चले जाइएगा। तुला राशि, यहां आप सर्वप्रथम देखिए कि जो भाग्य का सपोर्ट आपको मिलना चाहिए क्रिएटिव फील्ड के अंदर, वो मिलता हुआ देखा जा सकता है। लव एंड अफेयर्स की लाइफ के साथ में बहुत लंबे समय से आप जुड़े हुए थे, किसी रिलेशन के भीतर चलने का कार्य कर रहे थे, अब उसे घर परिवार के साथ में रखने की स्थितियों की तरफ आप जाना चाहते हैं, तब भी ये समय अंतराल आपके लिए बेहतर है। किंतु स्पिरिचुअलिटी के साथ आप बढ़ रहे थे और स्पिरिचुअलिटी के साथ और ज़्यादा डेवलप होने की कोशिश कर रहे थे, क्योंकि सूर्य और राहु भले ही ग्रहण दोष बनाकर यहाँ विराजित थे, किंतु आध्यात्मिक स्तर के ऊपर चेतनाओं के साथ में ये समय आपके लिए अच्छा बना हुआ था। वहां पे आपके लिए एक नेगेटिव अप्रोच देखी जा सकती है। खुद को आप फैसिनेशंस के साथ में, मटीरियलिस्टिक लाइफ के साथ में बार-बार जुड़ता हुआ पाएंगे। शुक्र और राहु जब यहां युतिगत स्थितियों के भीतर विराजित हो जाएंगे तो ये लेवल और ज्यादा हद के ऊपर आपके लिए बढ़ता हुआ देखा जा सकता है, जो कि आपके लिए फैसिनेटेड अप्रोच को और ज्यादा लेवल के ऊपर क्रिएट करने वाला होगा। वहां थोड़ा सा नियंत्रण रख के चलने की आवश्यकताएं रहेंगी। किंतु अगर आप देखिए कि इंजीनियरिंग के भीतर आप हैं, मेडिकल स्टूडेंट आप हैं और आपके भीतर कला है और वो भी लोगों के सामने आनी चाहिए, तो कोई भी इंस्टीट्यूट के अंदर, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो फंक्शन होते हैं, वहां आप खुद को चेहरे के भीतर स्थापित कर पाएंगे, यानी कि एक फेस के रूप में आप सामने आ पाएंगे लोगों के समक्ष, क्योंकि शुक्र की स्थितियां उच्च शिक्षा स्थान के भीतर ऐसी ही बनी हुई है। इन सारे क्षेत्रों को लगातार डेवलप करते हुए आप बढ़ते चले जाइएगा। वृश्चिक राशि, जो भी लोग किसी भी रिलेशन के साथ में इंडल्ज होकर लगातार चलने का कार्य कर रहे हैं, उनके लिए ये समय अंतराल इतना बेहतर नहीं कहा जा सकता। कई बार ऐसे समय अंतराल के भीतर रिश्ते टूटते हुए भी देखे गए हैं। वहां पर नियंत्रण रखने की आवश्यकताएं आपको रहेगी। सामंजस्य स्थापित करके रखें, नॉस्टैल्जिक अप्रोच को बार-बार सामने लेकर आएं। पुरानी स्मृतियां कई बार रिलेशन को पूर्ण रूप से जोड़ने की ओर भी अग्रसर होती हुई देखी जा सकती है, तो वहां पर बार-बार उन ख्यालों को बीच में लेकर आते रहें। आपके लिए वाणी इस समय हथियार बनकर स्थापित रहेगी। कम्युनिकेशन के फील्ड के साथ में अगर आप जुड़े हुए हैं तब भी ये समय अंतराल आपके लिए बेहतरीन और शानदार कहा जा सकता है। लगातार बढ़ते चले जाना चाहिए आपको, किंतु हिडन प्रॉब्लम्स सताने का काम कर सकती है। जो एक तरह से जॉस की दिक्कत या फिर जो टीथ प्रॉब्लम, वो सारी की सारी स्थितियां आपको सता सकती है। साथ में डायबिटीज के जो भी रोगी हैं उनको पूर्ण रूप से खान-पान के ऊपर नियंत्रण रखने की आवश्यकताएं इस समय अंतराल के भीतर रहेगी। धनु राशि, गृहस्थ के अंदर इस टाइम फ्रेम के अंदर तलखियां देखी जा सकती है। आप अपनी ईगो को साइडलाइन रख के चलने का काम करते हैं तो इन दिनों के भीतर सर्वप्रथम तो बेहतर स्थितियां बना सकते हैं। साथ में ही कोई भी ऐसा काम जो कि फैशन के साथ में जुड़ा हुआ हो, चमक दमक के साथ में जुड़ा हुआ हो, टेक्सटाइल इंडस्ट्री के किसी भी काम को आप नए सिरे से एक्सप्लोर करना चाहते हैं या ऐसे किसी भी कार्य की शुरुआत करना चाहते हैं, प्लानिंग करना चाहते हैं जो कि एक तरह से मूलभूत जो व्यक्ति के साथ में जुड़ी हुई स्थिति है यानी कि कपड़ा, उसके साथ जुड़े हुए काम के भीतर यह समय अंतराल आपको एक्सप्लोर कर सकता है। रेस्टोरेंट इंडस्ट्री, होटल इंडस्ट्री, इन सारे ही क्षेत्रों के भीतर अपनी संभावनाओं को एक्सप्लोर कीजिएगा तो देखिएगा कि धनु राशि वालों को भले ही साढ़े साती का मध्य अंतराल चल रहा है, ये टाइम फ्रेम स्पेसिफिक अप्रोच के अंदर आपको शानदार रिजल्ट देने वाला कहा जा सकता है। बेनिफिट उठाएं और लगातार चलते चले जाना चाहिए आपको। साथ में ही एक और स्थिति जो महत्वपूर्ण तरीके से निकल कर आती है, यहां आप देखें कि कोई भी ऐसा रोग जो बहुत पहले था वो फिर से सामने आ सकता है, तो उन पोजीशंस को भी नकारा नहीं जा सकता। खुद की जो भी जो शारीरिक क्रियाएं होती है या फिर जो पोजीशंस होती है उनके ऊपर एक माइन्यूट ऑब्जर्वेशन रखने की जरूरत आपको रहेगी। मकर राशि, किसी भी पर्सनल लोन को लेने से आपको इस टाइम फ्रेम के अंदर बचने की आवश्यकताएं रहेंगी। शत्रु इस समय अंतराल के भीतर हावी हो सकते हैं आपके ऊपर, ये ध्यान रखिएगा। बाहर जा रहे हैं या फिर बाहर रह रहे हैं, यानी कि विदेश के भीतर अपनी संभावनाओं को लगातार बढ़ाते चले जा रहे हैं, तो कुछ अज्ञात भय आपको परेशान कर सकते हैं। कुछ ऐसे शत्रु खड़े हो सकते हैं आपके सामने जो सिर्फ और सिर्फ एनवी की वजह से, जलन की वजह से आपको परेशान करने का कार्य करें। शत्रुता कुछ भी नहीं हो, किंतु आपसे प्रतिस्पर्धा करने की स्थितियां, क्षमताएं उनके भीतर नहीं है, तो वहां पर शत्रुता अपने आप पनपती चली जाती है, वहां से एक जेलसी अपने आप खड़ी हो जाती है। उसका ध्यान रखने की जरूरत आपको रहेगी। किसी भी नए इन्वेस्टमेंट जो कि क्रिएटिव फील्ड के साथ जुड़े हुए लोग हैं उन्हें नहीं करना चाहिए। कुंभ राशि, यहां सर्वप्रथम आप देखें कि शिक्षा के भीतर अगर आप किसी भी आकस्मिक धन लाभ के फील्ड के साथ में जुड़े हुए हैं, यानी कि शेयर मार्केट के अंदर कोई भी ऐसे कोर्सेज वगैरह को करने के लिए आप जा रहे हैं, या फिर फाइनेंशियल्स के अंदर जो इंस्टेंट बेसिस के ऊपर कुछ कोर्सेज रहते हैं, जैसे कि म्यूचुअल फंड वगैरह के अंदर भी कुछ लोगों को ट्रेनिंग लेकर काम करना होता है, उन सारे ही क्षेत्रों के भीतर ये समय अंतराल अच्छा है। शेयर मार्केट के अंदर आप अगर इंडल्ज हैं तो 16 से 23 जुलाई का जो टाइम फ्रेम इस मध्य अंतराल में रहेगा, ये शानदार और फायदा देने वाला आपके लिए कहा जा सकता है। साथ में ही जब सूर्य और शुक्र की युति यहाँ पर रहेगी तो क्षमताओं का आकलन करने के भीतर कई बार व्यक्ति गलती करता है। हामी तो भर देता है कि हाँ ये काम हम कर जाएंगे, प्रोजेक्ट हाथ में ले लेता है। आप इवेंट मैनेजमेंट के साथ जुड़े हुए हैं, आपने प्रोजेक्ट को हाथ में ले लिया कि नहीं हम इसे कर जाएंगे, और फिर अंतिम समय में सांस फूल जाती है, लगता है कि ये शायद काम हमारे बूते का नहीं है, बूते से बाहर का है। अपनी क्षमताओं को आंकने के भीतर बिल्कुल भी गलती मत करिएगा, कई बार ये करियर के ऊपर एक स्पॉट लगाने का काम भी कर देती है।
मीन राशि, यहाँ सर्वप्रथम इंटीरियर्स के साथ में जो भी लोग जुड़े हुए हैं उन्होंने कोर्सेज कर रखे हैं, आपके लिए सर्विसेज की संभावनाएं पूर्ण रूप से बन रही है। लव एंड अफेयर्स के साथ में चल रहे थे तो घर परिवार की स्वीकृति आपको मिल सकती है। मार्केटिंग के फील्ड के साथ में आप चेहरा बनकर उभरेंगे और वही चेहरा आपको प्रमोशन की तरफ भी लेकर जाता हुआ देखा जा सकता है। साथ में ही जो माता के स्थान के साथ में जुड़ाव रहना चाहिए, वहां पर नाम और ख्याति जो आपकी बढ़नी चाहिए वो लगातार बढ़ती हुई देखी जा सकती है। अभिनय का क्षेत्र हो या फिर स्पोर्ट्स की पोजीशन, क्योंकि मंगल मीन राशि वालों के लिए जब पंचम की पोजीशन बनाकर रहेंगे तो यहां आप देखिए कि भले ही वो नीचस्थ रहें और शुक्र जब चतुर्थ के भीतर रहेंगे, इस पोजीशन में एक प्रिसाइज अप्रोच में बात देखा जाना संपूर्ण रूप से आवश्यक है। वो ये कि जो लाइमलाइट आपको मिली, जो क्षेत्र के भीतर प्रभाव आपको मिला, शुक्र उसको पूर्ण रूप से पचाने की ओर भी लेकर जाते हैं। व्यक्ति खुद के भीतर एक ईगो नहीं पालता, घमंड नहीं पालता, अहंकार नहीं पालता, जब शुक्र ऐसी सामंजस्य देने वाली स्थितियों के भीतर हो। तो ये था परिवर्तन 12 ही राशि वाले व्यक्तियों के लिए किस तरह की संभावनाओं के साथ में चल रहा है। उसी अनुसार आप भी अपनी ड्राइविंग फोर्स को बदलिए और इस क्षेत्र के भीतर चलते चले जाइए। मैं ऐसे ही कई और चर्चाओं के साथ आप सभी के समक्ष उपस्थित होता रहूंगा। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।